हेलो इन्वेस्टर्स, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। तो आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं jio financial services share के बारे में, जो कंपनी में जो लेटेस्ट न्यूज़ेस चल रही है और पिछले एक हफ्ते से जो इस शेयर में जो न्यूज़ेस आ रही कंटिन्यूसली, उससे आने वाले हफ्ते में हमारी लॉटरी लगते हुए नजर आ रही स्टॉक में। और जो कंप्लीट एनालाइज करके आज के वीडियो में जो न्यूज़ेस से आने वाले हफ्ते में इस स्टॉक पर क्या इंपैक्ट पड़ेगा और क्या इसके शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में इसके क्या टारगेट्स होंगे, न्यूज़ से कंप्लीट एनालाइज करके आज आपके साथ शेयर करिए। तो आज का वीडियो jio Financial Services पे काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखना, ध्यान से सुनना। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। jio Financial Services की जो सबसे पहली न्यूज़ है, आप देखोगे जो आरबीआई की तरफ से आ रही है, जो कि काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। जो jio Financial Services है वो अब सीसीआई में जाना चाहती है, जो एनबीएफसी से जो सीसीआई में जाना चाहती है। तो ये एनबीएफसी होता क्या है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी। मतलब जो जब इस कैटेगरी में कोई भी कंपनी होती है, जैसे jio Financial Services थी, तो एनबीएफसी में क्या होता है, कोई भी कंपनी जो आरबीआई के मुताबिक ही अपना कामकाज करती है। और जो jio Financial Services का जो मानना है कि अब वो सीआईसी में जाना चाहते हैं, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन में। तो इससे क्या होगा, जो jio Financial Service है वो आरबीआई के आ, मुताबिक नहीं, जो अपने खुद के जो इसके प्लान्स हो गए उसके मुताबिक काम करेगी। और जो एनबीएफसी में होता कि अगर जियो फाइनेंशियल सर्विस कोई गलत ऐसा इलीगल काम करता है, मतलब आरबीआई के रूल के अगेंस्ट करता है, तो जिसमें आरबीआई के मोस्टली उस कंपनी को सस्पेंड कर देते और काफ़ी ज़्यादा मोटी पेनल्टी लग रही है, जिससे जो फॉरेन इन्वेस्टर्स है, जो भी कंपनी जो एनबीएफसी में होती है, तो फॉरेन इन्वेस्टर जो रहते ऐसी कंपनियों में इन्वेस्टमेंट में नहीं करते, जिससे दूर रहते, क्योंकि उसमें उनका कैपिटल खो, खो भी सकता है, ज़ीरो भी हो सकता है। तो ये बहुत ही अच्छा साइन है जो jio Financial Services आप देखोगे, जिससे आरबीआई ने अप्रूव कर दिया है सीआईसी में जाने के लिए। तो अभी और जो इनकी न्यूज़ेस आ रही है, मतलब ये तो काफ़ी बड़ी न्यूज़ है जो कंपनी आरबीआई से अप्रूव भी हो गया। आप देख सकते हो क्लियरली लिखा है तेईस नवंबर की न्यूज़ है, तो RBI approve to convert from NBFC to CIC. तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है Jio Financial Services से, जिससे आने वाले टाइम में जो जियो फाइनेंशियल जो बॉन्ड की बातें कर रही है, जो करीब करीब पाँच हज़ार करोड़ से दस हज़ार करोड़ का जो मार्केट ये जुटाने वाले आने वाले समय में, क्योंकि अब सीआईसी में कंपनी चली गई, जिससे अब बड़े बड़े जो फॉरेन इन्वेस्टर्स है वो Jio Financial Services में हमें इन्वेस्टमेंट करते हुए नजर आ सकते हैं। तो आप देख सकते हो जो दूसरी जो Jio Financial Services की जो न्यूज़ है, जो बॉन्ड इशू करने वाले मार्केट से और वो पैसे रेस करने वाले जियो फाइनेंशियल सर्विस में करीब पाँच हज़ार करोड़ से दस हज़ार करोड़ के बीच में, मतलब एक बहुत बड़ा अमाउंट है जो ये Jio Financial Services मार्केट से उठाने वाले। तो मतलब एक जो बॉन्ड इशू किया है, तो मतलब ये आने वाले टाइम में स्टॉक में हमें काफ़ी बड़ी तेज़ी देखने मिलने वाली। और डेफिनेटली जब मंडे को ये स्टॉक हमें ओपन होते हुए नजर आया, पॉजिटिव मूवमेंट ओपन होते हुए नजर आया डेफिनेटली, क्योंकि जो न्यूज़ेस आ रही कंटिन्यूसली पिछले एक हफ्ते से, उससे आने वाले टाइम में Jio Financial के जो करंट प्राइस से हमें काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलने वाला है। और जो ये बॉन्ड इशू हो रहे हैं वो किस लिए, जैसा मैंने कि आपको मेरे पिछले वीडियो में बताया कि जो Jio Financial Services है वो इंडिया में जो होम लोन्स और जो मोटर लोन्स के लिए जो प्रोडक्ट्स बना रहे, जो आने वाले टाइम में जो जैसा कि मैंने आपको मेरे पिछले वीडियो में बताया कि जो Jio Financial Service बहुत जल्द एसबीआई बैंक के साथ जो इन्होंने टाई अप किया है, जो क्रेडिट कार्ड बिजनेस में उतरने वाले और साथ में वो home loans, motor loan, car loan, सभी लोन्स में आने वाले टाइम में इंडिया में जो अपने प्रोडक्ट्स लॉन्च करने वाले, उससे आने वाले टाइम में जो इंडिया में जो लोन की काफ़ी बड़े बड़े अच्छे खासे ऑफर्स हमें दिखने वाले Jio Financial Services. इसीलिए जो ये पाँच हज़ार करोड़ से दस हज़ार करोड़ का जो बॉन्ड इशू हो रहा है इसी के लिए, क्योंकि बहुत जल्द इनके जो प्लान है हमें इंडिया में आते हुए नजर आएंगे। और आप सभी को पता है जब मुकेश अंबानी जी ने जियो जो जियो मोबाइल की जो सर्विसेज चालू की थी तो कैसे ऑफर्स दिए, पूरा टेलीकॉम मार्केट उन्होंने कैप्चर कर लिया था। और वैसे ही जो अब वो आ रहे हैं अपने क्रेडिट कार्ड बिजनेस से और जो होम लोन्स और मोटर कार्स जितने भी हर सेक्टर में अपने जो लोन के वो ला रहे, तो डेफिनेटली आने वाले टाइम में जो लोन की जो किल्लत होती है छोटे बड़े लोगों को, वो Jio Financial Services दूर करने वाली है और काफ़ी बड़े बड़े ऑफर्स हमें इसमें देखने को मिले, जिससे रिटेल इन्वेस्टर्स और काफ़ी जो रिटेल जितने भी ऑल ओवर इंडिया में काफ़ी लोग इनके तरफ भागने वाले हैं। और डेफिनेटली जब ये कंपनी लोन्स देगी या ऐसे प्रोडक्ट्स में उतरेगी तो डेफिनेटली Jio Financial Service में पैसा तो बनेगा और बहुत जल्द इसमें हमें अपना पैसा मल्टीबैगर होते हुए भी नजर आएगा, क्योंकि जो न्यूज़ेस आ रही है पिछले हफ्ते से काफ़ी बड़ी बड़ी न्यूज़ेस आ रही है Jio Financial Services में। और जो मिस्टर मुकेश अंबानी की जो डॉटर है ईशा अंबानी, और उनको भी आरबीआई ने अप्रूव कर दिया था director of Jio Financial Services. ये ईशा अंबानी ने रिलायंस इंडस्ट्री की जब कमान संभाली थी तब उन्होंने कंपनी की काफ़ी अलग लेवल से कंपनी को ऊंचाइयों पे लेके गई थी। मतलब आप देख सकते हो नीचे लिखा है, earlier in October Jio Financial parent company Reliance Industry share holder approval of appointment Isha Ambani along with Akash and Anant Ambani और Reliance board at non constituted. और उनके कार्यकर्ता में जो ईशा अंबानी रिलायंस इंडस्ट्री को काफ़ी अच्छा खासा काम करके दिया था। और अभी ऐसे टाइम पे जब वो आरबीआई ने अप्रूव किया ईशा अंबानी को जो रिलायंस Jio Financial Services का, तो उससे आने वाले टाइम में ये स्टॉक के लिए काफ़ी पॉजिटिव पॉइंट है, क्योंकि उनको पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस है इस फील्ड का। और डेफिनेटली जो बड़े-बड़े अंशुमन ठाकुर और हितेश सेठिया वो भी साथ में इनके डायरेक्टर बने Jio Financial Services. मतलब जो न्यूज़ेस आप देखोगे वो काफ़ी जल्दी जल्दी न्यूज़ेस आ रही है। पिछले एक दो हफ्ते से आप देखोगे तो Jio Financial Service में जो कंटिन्यूसली जो न्यूज़ेस आ रही है और जिससे स्टॉक पे भी आप नज़र डालोगे देखोगे स्टॉक पे एक पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ा है और डेफिनेटली ये जब आज हमें ये दो सौ छब्बीस रुपये के आसपास मिल रहा है, डेफिनेटली आने वाले कुछ हफ्तों में हमें ये तीन सौ साढ़े तीन सौ भी होते हुए नजर आएगा। और शॉर्ट टर्म में इसके काफ़ी बड़े टारगेट्स है जो करीब करीब साढ़े चार सौ पाँच सौ के टारगेट्स है jio Financial Services जो हमें बहुत जल्द देखने को मिलने वाले, क्योंकि जो कंपनी कंटिन्यू जो बॉन्ड इशू की जो बातें चल रही है और जो आप देखोगे कंपनी में सभी पॉजिटिव्स जो हो रहे हैं पॉइंट्स और जो कंपनी होम लोन्स और जो क्रेडिट कार्ड के बिजनेस में आने के वाले, और आपने देखोगा अभी जैसे मैंने आपके साथ शेयर किया जो आरबीआई ने इनको सीसीआई में भी कन्वर्ट कर दिया है, मतलब और कंपनी हमें बहुत जल्द लार्ज कैप स्टॉक में भी नजर आने वाली, जिससे ये सभी पॉजिटिव न्यूज़ हमें Jio Financial Services में देखने को मिली, तो बहुत जल्द हमें स्टॉक में बड़ी तेज़ी देखने मिलने वाली। तो आज के लिए बस इतना ही। Jio Financial Services पे आपको मेरा वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे न्यू तो चैनल को सब्सक्राइब करो, हम आपके लिए ऐसे वीडियोस लाते रहते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करो। आपको किसी स्टॉक के बारे में जानना है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। क्या आपने Jio Financial Services में अपनी होल्डिंग बनाई रही तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और आपको किसी स्टॉक के बारे में जानना हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर न्यू तो चैनल को सब्सक्राइब करो। आज के लिए इतना ही बस, थैंक यू.